मित्रो आजे आपड़े एक अगर्थे नू चेप्टर जोईशू Soil Mechanics नू एछे Sear Strength बरामर चे मित्रो रहेमा फर्स्ट लो आपड़े जोईशू कुलंस यहार विकोस टवर्स्ट यहार जो अ पित्रो आपड़े सह था का ट्येभा जए मेंस पाड़े खालियर नॉलीरे फ्लीर नॉलम श्री यहार जोईशू अपने फिलियर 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 अ रता हैने खाली आपना इस्ट्रेस काईये छे वाय बिकोज इट इस जनरलाइज एक्वेशन जनरल केस छे अपने आगर अमना जो इस हुँ तैरे हुँ तमने एकदम डीटेल मा समझाओ इस के सिगमा आलग अलग केस मा केरते लिये वान होने बराबर छे मित्रो वाट इस भॉन आज फाइ एंगल अफ इंटर्नल फ्रिक्शन बराबर जी मित्रो वाट आपने जो ये मोर्स ठीरी ओके देक्ट थीरम इस गिए भी मोर्स नो के जहे के अल दो मट्रियल सार एशंशियली फेल बाई यार वाट इस नेक्स रिटमेंट ब्रीर अन्विलोप इस कर्विल मतलब मोर्स कहवा सू मांगे जह के जहां फिल्य अविल्य औलप क्यों हो जिए कर्वी लिनेयर हो जिए बराबर चे मित्रों next concept next concept is what modified equation given by तयर्जागी तयर्जागी कंसेट्ट्ट तयर्जागी सू कहे चे तयर्जागी इंट्रोड्यूस्ट ओफ इफेक्टिव स्ट्रेस and total stress हवे मित्रों जे में तम नहीं यह वाद करी थी कि सिगमा एने आपणा आगर बनी सुँ एँ अपने बनी सु कि अलग-अलग सिगमा मतलब आ सिगमा ने में स्ट्रेस नाम आपीदू हवे यह अपड़े अलग-अलग केस मां अलग-अलग लईशू एक वार आपड़े इफेक्टिव स्ट्रेस लईशू बीजी वर आपड़े इने टोटल स्ट्रेस रहीशू तो याद राखो मित्रों के अने फाय आपड़ा सियर पेरामिटर छे सी एनफाय च्वाइन करो माटे आपड़े याएकन सियर स्ट्रेंच चेप्टर मां टेस बखर आरखो तो ये बद्दाथा टेस मां आपड़े गयो चे बे कंडिशन पॉसिबल चे अइधर ड्रें गंडीशन अधर अंड्रें कंडी तो solid particle ना ले जे stress आवे आपड़े करी छे मीत्रो, इफेक्टिव श्रेस तो drain condition माँ जे stress येले मतलब कि test नी condition जो drain असे तो आपड़े effective stress यूज करी छू और effective stress यूज जो अने effective stress अगर तेनूनींगे, सिग्मा ड्यश कही है, मित्रों, सिग्मा ड्यास नदिंग बटट इइपेक्टल स्थेस, स्याद्र रागे रहत जो, ड्रेन कंडिशन, है यह वोपन कही सा काई, इफ़ेक्टल परमेटर , बिजु नाव जो मित्रों, क्रीक्री पयरामेटर, नोट तेस्स माँ वाल्ब्स ग्लोज वोई तो एक अलीजन मैं कहई कवाई अंड्रेंड गंडिसेंड नहीं आपने काया strac milliards से मित्रो तोल स्क्रेस अनि टोटल्स ट्रेस लेयर एक्वेशीन मा यूज करो तेरे जमने जे परामिटर माने C and F I and A P I C U and F I U कह ये चे लेके अंड्रेंड परामिटर्स अत्वा टोटल परामिटर्स बराबर जे मित्रो अजू एक अगर्ट्य निवस्तू मित्रो मने यूग को अपड़ेपेक्टिव स्ट्स्त्र Videos अपने धृन वाल ओन्रेंड निकडी किए तो अपने नहीं करें भीसाकिया अगर्ट्य ऊपेत्य случай पोर म Нपडहीज यth कानिग पानि बाहर ने कड़िए किई उचे, untrain अमा मित्रो पानिनिया आपटिरा प्रेशर मायगी वाल क्लोस करीं इड़ल्भल। पौर ओडर कश्रर music याद रखाव मित्रो, downstream condition मापोर ओडर pressure is not equal to 0, केटली असे धनार्यो तम्सुर कर्णे करिए.. बराबर छे मित्रों अवय आपने चुई ये based on the failure envelope types of soil मित्रों अत्यर सुधी आपने बनी चुक्या चे के failure envelope कोने के वाई Coulomb's theory बनी चे आपने बराबर छे now based on the failure envelope there will be the types of soil or you can say that for different types of soil there are different types of failure envelope okay now see here first this one this is the failure envelope now see this failure envelope is going to be start from origin if it is going to be start from origin then we can say that here cohesion is equal to 0 so cohesion 0 then which type of soil friends you can say that granular soil or cohesion less soil what is the best example for cohesion less soil gravel and cell to me through dhyan drako granular soil or cohesion less soil no je failure envelope छे origin मात start था से अन्य horizontal axis जोड़े 5 angle बना उसे बराबर छे मित्रों next step in this step filler envelope is horizontal if it is horizontal then what is the angle made by with horizontal by the failure envelope that is equal to 0 and now मतलब सुताय मित्रों 5 is equal to 0 छे आशोल माते 5 is equal to 0 छे तो 5 is equal to 0 छे तो 5 is equal to 0 ता प्रे सु कही सकी pure cohesive soil what is the best example for pure cohesive soil plastic के तो मित्रों याद रखो plastic clay माते आशो तो pure cohesive soil माते failure envelope horizontal बराबर छे मित्रों next one next one is C5 soil what is the meaning of C5 soil in this soil cohesion is also there and angle of internal friction is also there so that's why it is known as a C5 soil what is the best example for C5 soil silty sand clayey gravel like then mixture of mixture of fine grained and coarse grained or you can say that mixture of cohesive soil and non cohesive soil or cohesion less soil clear so that's why for that soil failure envelope is inclined this one is the failure envelope for that soil clear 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 हवे मित्रों अपड़े यह कर चार टेस्ट जोई सू one by one अपड़े चार टेस्ट बनी सू सीयर स्टन जेप्टर मां तो मां पहलों इम्पोरन टेस्ट चे डायरेक्स्ट सीयर टेस्ट और बॉक्स सीयर टेस्ट अपड़े सेंपल यूज करें जे सेंपल नी साइज सू जे मित्रों 60 mm by 60 mm by 25 mm okay so based on that you can say that 60 by 60 means cross section is square so that is the important statement that cross section of this cross section of the soil sample in this test will be square याद रख जो मित्रों cross section क्यो हो जया मां square हो जे next one this test is best suitable for sands याद रख जो मित्रों आ टेस्ट कहीं काया टायपनी soil माटे इंपोटन चे? sand माटे next one in this test failure plane will be horizontal and principal planes will be inclined यहले मित्रों आ टेस्ट नो एक disadvantage छे के आ टेस्ट मा तमय कोई पान soil तो तो यहना failure envelope fix छे के horizontal लासे मदला मेना failure plane horizontal लासे failure plane horizontal लासे माटे मित्रों आ टेस्ट नो disadvantage छे के in this test failure plane will be horizontal and principal planes will be inclined मित्रों आ टेस्ट माटे कई एक्वेशन यूज करीए चे? simple जे आपड़े concept यूज करता था Coulomb's theorem परती CS10 नो 8 छे s is equal to tau f tau f is nothing but failure CS10 failure CS10 is nothing but shear strength is equal to c plus sigma 105 आई equation दी मित्रों आपड़ेस्व करीशू अलग-अलग condition मान जामकि आपड़े उख करीश सके tau f1 is equal to c plus sigma 1 105 आपड़े tau f1 ने sigma नी अलग-अलग pair लाईशू आप नी पर लेजे ये जी आपड़े बीजी पर लेजे same soil माटे same soil नू अलग-अलग shear stress ने normal stress पर failure कराई ने equation बनाई ने equation ने solve कराद ये cn5 value माने कांगि at the end of the test कोईपन test ना end मा आपड़े final purpose हुआ जे to find the shear parameters what are the shear parameters? cn5 the shear parameters तो मित्र याद राखो tau f1 sigma 1 नी जोड़ी tau f2 sigma 2 नी जोड़ी आले ते आपड़े pair बनाई ये failure shear stress ने failure normal stress आनने येना पर दिया बेखे रोन जेपन shear test बराबर जे मित्रो triaxial compression test that will be the second test in shear strength chapter okay triaxial compression test मा आपड़े शू करे जे परम्तु एनी पेला एक अगत तेनू statement जे what is that? it is the best suitable for clays and c5 soil मित्रो याद राख जो आटेस्ट कही soil माटे important जे clays and c5 soil माटे बराबर जे triaxial compression test मा करे जे एक transparent chamber जे एक transparent chamber ने fully आपड़े water जे fill up करे जे एनी अंधिर आपड़े soil sample मुखिये जे soil sample ने water थी separate out करो माटे आपड़े rubber membrane यूस करे जे मित्रो आजे जे जे बदा rubber membrane जे so we are using the rubber membrane to separate out the soil sample from water clear मित्रो आचे valve ने open ने close condition जे एना पड़े पचिद डिस्कस करे जो कहना valve ओपन ने जो close वो त्यारा स्विफेट थाए बदा बदा जे मित्रो तो आजए water थी separate out करो माटे आपड़े rubber membrane यूस करे जे shape of sample is cylinder in this test very most important statement मित्रो याद रग जो कयो shape use करे जे cylinder shape to separate the soil sample from water rubber membrane we are using okay as it is earlier I have discussed now sigma c is nothing but cell pressure ये लिए मित्रो आजए soil sample निया जू बजू जे आपने water राक्यू छे ये सुगरे जे soil sample ने confine करे छे okay that's why that pressure because of water the pressure exerted onto this soil sample is known as a cell pressure or confined pressure because this water is confining the soil sample बराबर छे मित्रो हवे जो आज टेस्ट चे मां 2 स्टेज चे आटेस्ट नियंदर 2 स्टेज चे येले के 2 स्टेज मां आपड़े loading करे चे stage सहना परते डिफाइन गाई जे 2 अलग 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 tap ना loading अपड़े करिये चे आटेस्ट मां stage 1 stage 2 एरिते करे चे एक साथे नाधी करता बराबर छे हवे stage 1 काई हो छे मित्रो stage 1 is consolidation stage मित्रो consolidation stage इडले काई हो stage के जह मां आपड़े soil sample मुख्ये चे आजू बाजू जया fully water छे this transparent chamber is fully filled up by water only in that transparent chamber we are going to put our soil sample तो हवे मित्रो मने को soil sample पर कयो pressure लाग से भक्त आजे water नू pressure लागे चे मात्रने मात्रप water नू जय प्रेशर लागे चे जयने आपड़े सुगई चे cell pressure नाम आपड़े consolidation stage that is our stage 1 here only confined pressure is applied what is the meaning of confined pressure here only we have discussed cell pressure is nothing but our confined pressure that is exerted by water only okay so now that's why I amitra you come on a stage 1 maa soil sample situation के भी वह बदी बाजूती cell pressure लागे चे that's why every in each and every side only sigma c sigma c sigma c is there clear that now next one is stage 2 stage 2 नाम जे मित्रो searing stage stage 1 consolidation stage stage 2 searing stage searing stage it is the stage in which we are going to apply additional stress what is that additional stress deviator stress deviator stress apply deviator stress is nothing but stress because of external load ये ले हूँ कही सखाई कि deviator stress अपने बार्थी externally आपटे जे that is nothing but external stress or stress because of external load तो मित्रो जारे फक्ट cell pressure लागतु होए फक्ट cell pressure होए shear failure possible नथी कैंकि cell pressure तमें जो मित्रों बद्धी डायरेक्शन मां लागे चे चारे चार बाजू आपटे deviator stress additional लगाए चे जना लिद्धे करी ने shear failure soil sample नू ताय तो मित्रों याद राखो deviator stress is responsible for failure ओके अचो आपड़ एउपएंट कैसा कि shear failure of the soil will takes place in stage two only remember this two statements very important deviator stress is responsible for failure and shear failure will takes place in this stage only this stage means searing stage जोनी मित्रों याद राख जो हवे मित्रों तो मने यह को आपने सन्दीसन मां स्वाइल संपलनी situation के विये से उपणने डायरेक्शन मां उपण नीचे बनने बाचो डेवेट रस्क्रेस additionally अपणे लगाए उज़े अन्ने साइड मां तो जाएल साइड मां तो ज्ज़े स्वाइल स dovस्ता एस है सिग मां घर जे शुये तो मित्रों उपडल सुचा के ज़ा सिगा सी प्लस सिग्मा जे मैशिम्मनर्मल्स रोयल आपड़र ऑड़र अपड़र है जे माम उपड़र्ड लाइर मौन पर्रंसीपल which is acting in horizontal direction that is our sigma 3 and sigma c plus sigma d which is acting in vertical direction that is maximum that's why we can say that sigma 1 is equal to sigma c plus sigma d is equal to sigma 1 that is nothing but major principal stress to meet or yaad rak jo aje soil ni situation se hum parit equal draw karuchu sigma 1 and sigma 3 na formma sigma 1 here here also only sigma 1 here sigma 3 here also sigma 3 barabar se mitro aya vastu igdam jyanthi the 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 the